हेलो स्टुडेंट्स देखी देखते हम एपने एक छोटे से एप्लिकेशन को और जो कि है एंपियर सब्सक्राइब का एप्लिकेशन यह कोश्चन की तरह भी आता है आपके पास और एक डरीबेशन भी आप इसे बोल सकते हैं जिससे आपको बोल देगा कोई आपके पास कोई यह कोई वायर है जिससे इस तरहीं के से कोई इन्फाइनिट लेंट को का बाइसमें करेंगे करेंगे किसी पॉइंट पर मतलब जो हैंक अउट्साइड लाइ कर रहा है कंडेकटर के वह बहां पर आपको magnetic field find out करनी है और एक कोई point P बोल देगा again जो inside lie कर रहा है किसी conductor के या wire के बहां पर magnetic field तो आपको दोनों point पर magnetic field निकलवा लेगा outside the wire और inside the wire किसी point पर clear या फिर इन दोनों का ratio निकलवा लेता है तो कई तरह के से question पूछा रहता है काफी important है तो समझते हैं देखिए एंपियर सब्सक्राइब का यूज करके आपको निकालना है हमको पता है जब हम एंपियर सब्सक्राइब करते हैं किसी भी पॉइंट पी पर सपोज हमने पहला केस माल लिए हमें outside find out करनी है magnetic field तो पी पॉइंट पर जहां पर हमको magnetic field निकालनी होती बहां से पास करते हुए एक एंपियर लूप हम construct करते हैं जैसे कि हमने यहां dotted line से कर दिया करते हां dotted circle से तो यह हमारे एंपियर एंपियर लूप है कि अब आपको यहां पर इंप्रत से लेंथ लेंठ बढ़नरेंत दील और मानते हैं यहां पर यह यापक चोरय दोल हम जानते हैं क्या होता है तो पहले हम यहां निकालेंगे सब्सक्राइब से दिस्टेंस को तोड़ है operation two Ampere Circuital Law V No Kya होता है Ampere Circuital Law Integration of B dot DL Is equal to Mu 0 times I In close Is को हम बलते Length Element Here is a line integral of magnetic field Line integral of magnetic field Is equal to Mu 0 times of Total current inside the loop यह कहलाता है हमारा Ampere Circuital Law इसका हमें यूज करना है तो यहां point पर हमने DL मान लिया Length Element तो इसकी वज़े से Magnitive Field के लिए हम यह लिख सकते है B dot DL Equal to Mu 0 I यह हमारा लूप है तो यहां से अगा हम इसको देखी करें A dot B is equal to तो हमें पता है A B cos theta होता है यह dot product है B और DL का तो हम इसको लिख सकते हैं देखिए B Conductor के क्या कर देते हैं Curl कर देते हैं जैसा कि पहले derivation बताया तो आप इदर थम कीज़े Right Hand का और Fingers आपकी इस तरीके से आएगी तो Magnitive Field इस point पर निकाले तो कैसी आएगी Outward Direction में उपर की तरब जो आप देख रहे हैं Screen इसमें उपर की तरब क्योंकि Current इस तरीके से मतलो जो Magnitive Current इस तरीके से फिलो कर रही Right Direction में तो आप थमिदर रखेंगे और Fingers को जब करेंगे तो आपकी Fingers इस तरीके से घुमेंगी तो यह Outward Direction Magnitive Field आगी अगें जो Length element की Direction होती है उसको भी हम Current की Direction में लें Current इसी Direction में तो DL और Magnetic Field दोनों की बीच आइंगें तो से enigle क्या होगा दोनों सेंब डेक्शन में ऊपर की Direction में तब जो अःंगें होगा दोनों की बीच इता होगा जिए होगा तो यहां लिख सकते है से आए पूरा बड़ा लूप है कि पूरी करेंट को फिलो कर वह है तो यहां लेक्ट के लिए जाया आप लेंट से यहां माने यहां माने यहां माने किसी भी पॉइंट पर आप कंसीडर करते हैं लेंट element तो सब जगे magnifique लगवा constant रहेगी क्योंकि distance भी सेम है तो बी को हम constant 1 के बाहर ले लेते हैं कि हम बोल सकते है यह से डीयल कॉज जिवा होता है बन equal to mu not i अगे आप बात देखा है डीयल integration का मतलब होता है summation करें डीयल डीयल जब आप मिलाएंगे पूरे लूप के लिए तो यह हमारी बनेगी circumferences कि क्या बनेगी circumferences लेकिन और है क्या याद रखिए center से distance है किसी वायर के center से distance point P तक की तो यह हमारी circumferences बनेगी या फिर आप ऐसे समझते हैं डीयल को जाब integrate करेंगे तो एल बनेगा और हमारी क्या हो जाएगी पूरी circumferences वह के टी होगी टू पाई या फिर ऐसे समझ लिए डीयल यह जब आप मिलाएंगे तो पूरी यह क्या बनेगी यह circumferences तो हम इसको ऐसे लिए सकते हैं बी इंटू टू पाई स्मॉल आर एक्वल टू म्यू नॉट आई तो बी इक्वल टू म्यू नॉट आई अपॉन टू पाई आई तो यह हमारी कैस् प्रलि डीयू अुट मैं टील पाई यह मैं प्रलियू गोआ है गोण प्र8 दू टावर कैया अगरा एकैय काई पी लाइं इंसाइड लाइं इंसाइड दा वायर वायर के अंदर अगर पॉइंट हो तब कैस क्या होगा देखिए अगर बायर वह अगर वायर के अंदर हमने मानली सपोर्जी कोई पॉइंट पी है सब्सक्राइब क्या क ministry यहां से होता हुआ एक मैं मैंने महीं अदुक्ताइब Club करती जो सब्सक्क्राइब शोंड़ियन wha मैं तो यहां से देखिए हम जानते हैं-पियL एंपियर सेक्रिटर लोग क्या होता है सिंस एंपियर सेक्रिटर लोग इंटिगेशन आफ वी डॉट डील वेक्टर एक्वल टू मू नॉट आई इंप्लोग अधियर अगेल भाई वी और डील के भी दोनों सेम डिरेक्शन में होंगे मैगनेटिक फील इस डिरेक्शन में और लेंध अलिमें दोलो सेम डिरेक्शन में तो एंगिल किता होगा जीवो तो वी डील कॉस जीवो इक्वल टू मू नॉट अब आई इंक्लोज आपको निकालने देखें आई इंक्लोज आप कैसे निकालें अगर मैं यह देखें इसका एरिया माल लेता हूं यह इसकी जो वेडियस है इसकी इसको मैं माल लेता हूं कैप्टल आइसको क्या माल लेता हूं कैप्टल आइस यह माल लेता हूं सब्सक्राइब कैप्टल ए तो इसकी वेडियस को माल लिए मैंने कैप्टल ए अब अगर मैं यहां से करेंट पर उनिट लिए इसके लीए निकालों क्या करेंट पर यूनिट एडिया तो अगर मैं निकालू पर यूनिट एडियर फोर वायर तो यहां से current per unit area for wire हम लेक्ष सकते करेंट जो टोटल करेंट अपान एरिया उसका क्रॉस्टेक्ष्टन लेए किता होगा पाई एसक्वाइज किती है पाई एसक्वाइज तो यह current per unit area अब हमको कितने एरिये से निकालने देखिए जो छोटा वाला लूप बनना इसका यह किता होगा पाई आर स्कॉरा पाई स्मॉल आर स्कॉरा है तो यूनिट एरिये से current जो पास कर रही है वह हमारी है आई अपाउन पाई एसकॉरा है हमको चाहिए पाई आर स्कॉरा है लूप से पास होने वाली करेंट तो इतने यह से आपका कर दें मल्टिप्लाई कर दें तो वह ही करेंट जो होगी वह आई इंक्रोस कहलाएगी तो हम ऐसे लिख सकते हैं देखिए करेंट कि पासिंग कि थू कि लूप कि आफ कि एविया पाई इसमॉल आप देखिए यूनिट एविया से इतनी पास कर वही तो कि इतने यह से क्या करेंगी मल्टिप्लाई डेट मीज इक्वल टू आई अपाउन पाई कि इसको इंटू पाई आवे सकाई त्रीम हम इसको लिख सकते हैं तो आइन क्लोज हमारी इतनी होगी तो यहां से हम लेख सकते हैं देखी क्या unit area से पास करने लिए करेंट आइए पॉन पाइए स्कॉर मॉल्टिप्लाइड बाइपाई आव स्कॉर पाइपाई बिन कैंसे डाउट यहां से देखी मैगनेटी फील्ड को हम क्या से ले सकते हैं कॉमन तो भी हमने बाहर ले लिया इंटू डी है से देखें समेशन होगा डील डील मिस thoughts करते हैं इस छोटे वाले के लिए तो स्क्राइब यहां से देखें एक आर एक आर कैंसल हो जाएगा तो यहां से कित्ता बचा देखें बी कोल टू म्यू नॉट आई आर अपान टू पाई एक इंसाइड अगर पॉइंट लाई करेगा तो हमारी जो मैगनेटी फील होगी वह यह होगी और यहां से आप देख सकते जो मैगनेटी फील है वो डिरेक्ली प्रपोर्शनल टू आरे मतलब स्मॉला मतलब डिस्टेंस के डिरेक्ली वहां आपने देखा तो उपर वाले केसमें वह इंवर्सली प्रपोर्शनल टी क्योंकि यह सब देखी कॉंस्टेंट है एसक्वाइट पाई मू नॉट आई यह सब फॉंस्टेंट है यहां से मैगनेटी फील देखें तो इसमॉल आर के कैसी है डिकली पेपोर्शनल अगर ह कि हमने देखा जब पॉइंट इंसाइड होगा तो मैगनेटी फील क्या होगी डैकली प्रपोर्शनल टू आर तब जो ग्राफ होगा डिस्टेंस और मैगनेटी फील के बीच वह कैसा होगा इस्टेट लाइग यहां पर मैगनेटी फील क्या हो जाएगी मैक्सिमम अब होती इंवर स्टेट हिंध हो जाएगी कम होना चालो हो जाएगी कम होना चालो यहां गल्ती से यह क्या होगा कeking तो यह कुछ नहीं होगा यहां जो मैगनेटीव ही वह इन्वर्सली पेपोर्स्टनल के स्क्यों होगी इसमाइल की नॉट आज इसके नोट आज यह विद्ट के आप से और यहां पर देखी किया है डिर्कली पेपोज तो यह तो यह से तरीके से महां ग्राफ आएगा मैगनेटिक फील का तो थैंक्यू सो मच पर वाचिंग दा वीडियो इंपोर्टेंट है काफी जाजा यह पूछा जाता है आपसे और कभी-कभी ना आपसे वेशियो भी पूछ लेता है इंसाइड और आउटसाइड के लिए मतला आपसे बोल देगा एवाई टू ऊपर है तो दोनों को डिवाइट करके आप निकाल लेंगे हैं से थैंक्यू सो मच पर वाचिंग दा वीडियो